Gautam Adani ग्रुप का नहीं है अंबुजा और एसीसी सीमेंट, जानिए कौन है सीमेंट कंपनियों का असली मालिक। एक रिपोर्ट में कहा गया है कि गौतम अडानी के बड़े भाई विनोद अडानी अंबुजा सीमेंट और एसीसी का मालिकाना हक संभालते हैं। पिछले सितंबर में गौतम अडानी समूह ने स्विस सीमेंट व्यवसाय की दिग्गज कंपनी होलसिम की भारतीय इकाई का अधिग्रहण किया। इसने गौतम अडानी को भारत की दूसरी सबसे बड़ी सीमेंट कंपनी बना दिया। अल्ट्राटेक सीमेंट भारत की नंबर वन सीमेंट कंपनी है, लेकिन इस डील के बाद गौतम अडानी की कंपनी दूसरी सबसे बड़ी कंपनी बन गई। 24 जनवरी को hindenburg research की एक रिपोर्ट में कहा गया कि गौतम अडानी के बड़े भाई विनोद अडानी अदानी समूह की कंपनियों में निवेश करने में शामिल है, जिसने इन कंपनियों के शेयरों को कृत्रिम रूप से महंगा कर दिया है। इसके बाद आई एक रिपोर्ट में कहा गया था कि गौतम अडानी के बड़े भाई विनोद अडानी के पास अंबुजा सीमेंट और एसीसी का मालिकाना हक है। पिछले साल सितंबर में गौतम अडानी ग्रुप ने अंबुजा सीमेंट और एसीसी को खरीदने की कोशिश की, लेकिन वे वास्तव में उनके मालिक नहीं थे। ऐसा करने की कोशिश करने के लिए उन्होंने एक विशेष प्रयोजन वाहन का गठन किया। होलसिम डील पूरी होने के बाद उन्होंने सभी को इस बारे में बताया। एक नई रिपोर्ट सामने आई है जिसमें दावा किया गया है कि जिस कंपनी के पास अंबुजा सीमेंट और एसीसी है, वह मॉरिशस में स्थित है और विनोद अडानी के स्वामित्व में है। इसका मतलब यह है कि एसीसी और अंबुजा सीमेंट अदानी समूह या विनोद अदानी के स्वामित्व वाली किसी अन्य सूचीबद्ध कंपनी का हिस्सा नहीं है। इस रिपोर्ट के मुताबिक गौतम अडानी ग्रुप के चेयरमैन गौतम अडानी ने दुनिया और अपने शेयर होल्डर्स को बताया कि गौतम अडानी ग्रुप ने एसीसी और अंबुजा सीमेंट का अधिग्रहण किया है, लेकिन यह सच नहीं है। विनोद अडानी के स्वामित्व वाली कंपनी का एसीसी और अंबुजा सीमेंट पर नियंत्रण है और hindenburg research के आरोपों के बाद गौतम अडानी समूह के स्वामित्व वाली कंपनी जांच एजेंसियों के निशाने पर है। 24 जनवरी को पेश की गई अपनी रिपोर्ट में hindenburg research ने कहा कि भारत का प्रमुख व्यापारिक समूह अदानी ग्रुप कृत्रिम रूप से शेयर की कीमतों में उतार चढ़ाव करता है और अपनी कंपनियों के लेखांकन में धोखाधड़ी करता है।